मेहनत नहीं करोगे कोई फायदा नहीं है। किसी भी चीज़ का ना खुद का ट्रैक नहीं रखते। नीट क्रैक करना है ना, यहाँ पे सीरियस हो जाओ। अगर 4 मंथ्स में नीट क्रैक करना चाहते हो या फिर 650 प्लस स्कोर करना चाहते हो तो इसके लिए जरूरी है कि 100 डेज के अंदर पूरा Syllabus कंप्लीट करो, ताकि बाकी वाला टाइम रिवीजन पे, मॉक टेस्ट पे और मिस्टेक सुधारने पे दे सको। अगर ऐसा नहीं करोगे तो टाइम पे Syllabus कंप्लीट नहीं होगा, नीट क्रैक नहीं कर पाओगे। अब 100 डेज के अंदर Syllabus कैसे कंप्लीट करना है, क्या क्या चीज़ें करना है, प्लानिंग कैसा होना चाहिए, हर एक पॉइंट मैंने बताया है। बस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखो, जो मैं बता रहा हूँ उसको कॉपी में लिखो और उसके अकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। अभी 100 डेज है, 79 चैप्टर्स कंप्लीट करना है, तो आपको पर मंथ ऑलमोस्ट 25 चैप्टर्स करना ही होगा। अब ये कैसे कर सकते हो आगे बताता हूँ। उसी के साथ पर वीक ऑलमोस्ट 6 चैप्टर्स करना है। उसी के साथ आपको जो है सेल्फ स्टडी में अभी 6 टू 7 आवर्स ये देना ही है और लेक्चर वगैरह में आपको 6 आवर्स देना ही है। अगर 6-7 आवर्स सेल्फ स्टडी में नहीं दे पाते हो, बेसिक्स क्लियर नहीं है, तो अभी तुमको तो पहले कुछ दिन जो है बेसिक्स क्लियर कर लो और उसी के साथ स्टडी आवर को इंप्रूव करने की कोशिश करो। उसके बाद जो है तुम 100 डेज प्लान को पूरा फॉलो कर सकते हो। और ये चीज़ जरूरी है भाई, मेहनत नहीं करोगे कोई फायदा नहीं है। अगर नीट टारगेट किया हो ना तो सब कुछ भूल जाओ। उसी के साथ तुमको एक डेली शेड्यूल सेट करना जरूरी है, उसी के अकॉर्डिंग पढ़ना है। उसी के साथ जितने भी चैप्टर्स है सारे चैप्टर्स का लिस्ट बना लेना है, वो भी वेटेज वाइज। ये चीज इंपॉर्टेंट है, जब भी कोई चैप्टर कंप्लीट करोगे, पूरा प्रोसेस करोगे तो उसको टिक लगाते जाना है। उसी के साथ 100 डेज का एक पूरा टेबल बनाना है कि 100 डेज में हर एक दिन तुम क्या क्या पढ़े, पूरा ट्रैक रखना है। कोई मिस्टेक कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, पूरे दिन का ना आपको हिसाब रखना है। देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है पता है, हम लोग किसी भी चीज़ का ना खुद का ट्रैक नहीं रखते हैं, लिखते नहीं है, नोट नहीं करते कि पूरे दिन में क्या किए, कहाँ वेस्ट किए, कहाँ नहीं किए, वो सब कुछ हम ना नोट ही नहीं करते हैं। इस वजह से क्या होता है कि अपना टाइम किधर चला जाता है पता नहीं चलता है। अगर हर एक घंटे का अपना रिकॉर्ड रखते हैं ना, खुद को पता रहता है कि मैंने कहाँ टाइम वेस्ट किया, कहाँ टाइम को अच्छे से यूटिलाइज किया, वो सब कुछ अपना रिकॉर्ड रख सकते हो। Daily, weekly, monthly target set करना है। टारगेट कैसे सेट करना है, क्या करना है, वो आगे बताता हूँ। उसी के साथ जितने भी फॉर्मूलाज है, रिएक्शंस है, उन सब का ना तुम लिस्ट बना लो, चार्ट बना लो, ताकि ये डेली रिवाइज करो। उसी के साथ तुमको हर रोज खुद को स्पीड अप करने की कोशिश करना है। अगर कोई एक चैप्टर आज तुम एक घंटे में कंप्लीट कर रहे हो तो कल तुमको ट्राई करना है कि 55 मिनट्स कंप्लीट करो। स्पीड अप करने के लिए स्टॉप वॉच का यूज करना है, खुद का ट्रैक रखना है कि एक घंटे में कितना पढ़ रहे हो, स्टॉप वॉच रेडी करो, एक घंटे का टारगेट सेट करो, उसी के अकॉर्डिंग पढ़ो। साथ ही साथ तुमको जो है जितने भी एडिक्शन है, डिस्ट्रैक्शन है, अभी तुमको ये सब कुछ लिमिट में लेके आना ही है। अगर ये नहीं करोगे तो भाई ये तुम्हारा टाइम खाएगा, कोई फायदा नहीं होगा। नीट क्रैक करना है ना, यहाँ पे सीरियस हो जाओ। साथ ही साथ आपको बता दूं कि इस वीडियो में जो भी बता रहा हूँ, इस वीडियो के साथ साथ तुमको एक स्ट्रेटेजी वाला वीडियो भी देखना है, जो कि मैंने स्ट्रेटेजी बना रखा है। उसमें मैंने कंप्लीट तरीके से बता रखा है कैसे जीरो से स्टार्ट करके अच्छे से पढ़ सकते हो, क्या क्या करना है, वो सब कुछ मैंने बता रखा है, चैप्टर्स भी बता रखे हैं। बट यहाँ पे मैं जो बता रहा हूँ इस तरह का आपका प्लानिंग करना है, टारगेट सेट करना है, ये सब कुछ करना है। इस वीडियो के बाद उस वीडियो को जरूर देख लेना। उसी के साथ अभी टारगेट सेटिंग की बात करो तो मंथ में अगर 25 चैप्टर्स कंप्लीट करना है तो यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज अगर मैं बात करूँ तो Biology में मंथ में 10 चैप्टर करना होगा, Chemistry के 6 चैप्टर्स आपको चूज करना है, Physics के 9 चैप्टर करना है। इसमें कभी कभी चेंजेस कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पे अगर पूरा 79 चैप्टर्स कंप्लीट ना भी करना चाहो ना तो चल जाएगा, 75 चैप्टर्स भी करोगे तो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे तुम्हारा टारगेट है 650 प्लस मार्क्स लाने का, तो 75 चैप्टर्स अच्छे से कंप्लीट कर लो, आ जाएगा। उसी के साथ पर वीक अगर 6 चैप्टर करना है तो Biology में तुमको 3 चैप्टर करना है, Physics के 2 चैप्टर, Chemistry के 1 चैप्टर।
और ये चेंज होगा। हो सकता है कि नेक्स्ट वीक तुम केमिस्ट्री के दो चैप्टर कर लो, हो सकता है कि Biology के दो, फिजिक्स के दो, तो उसी के अकॉर्डिंग तुमको चेंज करते रहना है। डेली टारगेट में क्या करना है कि तुम मिक्स करोगे, यानी कि तुम Biology के एक सब टॉपिक चूज कर लिए, फिजिक्स के एक सब टॉपिक चूज कर लिए, केमिस्ट्री के एक सब टॉपिक चूज कर लिए, उसी के अकॉर्डिंग तुम लेक्चर दोगे, उसको कंप्लीट करोगे। डेली एक सब्जेक्ट का एक चैप्टर तुमको कंप्लीट करने का कोशिश नहीं करना है। मिक्स में करोगे तो बैलेंस बना रहेगा, तीनों सब्जेक्ट में टाइम दे पाओगे। उसी के साथ तुमको डेली एनालिसिस भी करना है कि पूरे दिन में जो भी पढ़े, जो भी टारगेट था उसको कंप्लीट कर पाए कि नहीं। शुरू में नहीं कर पाओगे, धीरे धीरे स्पीड अप करना है, बट टारगेट रहना चाहिए। किसी वीक पांच चैप्टर कंप्लीट करने का टारगेट रखोगे तो नेक्स्ट वीक और बढ़ा दोगे। हर एक वीक ना अपना टारगेट को भी बढ़ाना है, अपने स्पीड को भी बढ़ाते रहना है। उसी के साथ जितने भी प्रोग्रेस कर रहे हो, मिस्टेक कर रहे हो, उन सब मिस्टेक्स को लिखना है, प्रोग्रेस को नोट करना है, प्रोग्रेस कितना हो रहा है वो भी देखना है, कितना प्रोग्रेस और बढ़ाने की जरूरत है वो भी करना है। पूरे वीक में मिस्टेक को एनालिसिस करो और पूरे वीक में अपना प्रोग्रेस भी नोट करो। उसी के साथ अगर मैं स्टडी की बात करूँ, सबसे ज्यादा जरूरी है अगर अभी अपना Syllabus कंप्लीट करना चाहते हो, सबसे पहले अगर तुम सेल्फ स्टडी में अभी सेवन आवर्स देते हो तो Biology में हो सकता है किसी दिन तीन घंटा दो, केमिस्ट्री में दो घंटा, फिजिक्स में दो घंटा, हो सकता है फिजिक्स में तीन घंटा किसी दिन दिए, केमिस्ट्री में दो घंटा दे दिए, Biology में तीन घंटा दे दिए। ये ऑटोमेटिक चेंजेस होते रहेगा, अपने अकॉर्डिंग चेंज करना है, टारगेट के अकॉर्डिंग चेंज होगा। पूरी तरह से आपका वीकली टारगेट, डेली टारगेट कैसे सेट करना है, पूरे डे को कैसे डिजाइन करना है, इसके लिए वीडियो आ जाएगा, उसको देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा वहां से। उसी के साथ आपको मैं बता दूं कि हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको जो है लेक्चर जब भी देखोगे ना, आपको जो है डेढ़ घंटा करके देखना है। डेढ़ घंटा देखने के बाद आपको रिवाइज करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस वगैरह करना है। जब भी लेक्चर देखो, यहाँ पे आपको टाइम बचाने के लिए अभी one shot plus long lectures दोनों को कंबाइन करके करना है। और ऐसा करने के लिए आपको सबसे पहले तो बेसिक्स वाले जितने भी चैप्टर्स है आपका क्लियर होना चाहिए। बेसिक्स क्लियर नहीं होगा तो वन शॉट से समझ नहीं पाओगे। टाइम बचाना है, जितने भी चैप्टर्स वन शॉट के थ्रू कर सको कर लो, कोई दिक्कत नहीं होगी। वन शॉट से कैसे पढ़ना है वीडियो आ जाएगा, यहाँ से तुम्हारा काफी ज्यादा टाइम बच जाएगा। उसी के साथ आपको जो है नोट्स खुद से बनाने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली बुलेट पॉइंट्स लिख लोगे जब भी लेक्चर देखोगे, उसके बाद कहीं और से नोट्स जुगाड़ करके उसके अकॉर्डिंग अपना नोट्स बना लोगे। इससे तुम्हारा टाइम भी बच जाएगा, अपने अकॉर्डिंग नोट्स भी बन जाएगा। अगर नहीं हेल्प ले सकते हो खुद के अकॉर्डिंग भी नोट्स बना सकते हो। उसी के साथ जब भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओ तो उस क्वेश्चन में अटकना नहीं है, सॉल्व क्यों नहीं हो रहा है उसके बारे में सोचना नहीं है। कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, सॉल्यूशन देखो, समझो, समझ में नहीं आ रहा कोई दिक्कत नहीं, उस क्वेश्चन से रिलेटेड टॉपिक को रिवाइज कर लो। यहाँ पे उसी के साथ जब भी पीवाईक्यूज करो, पीवाईक्यूज में भी सेम करना है। कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पा रहे हो कोई दिक्कत नहीं, पीवाईक्यू से समझना है किस टाइप के क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुके हैं, किस लेवल के तुम्हारा प्रिपरेशन है और कितना इंप्रूव करने की जरूरत है, कहाँ कहाँ गलती हो रही है उन गलतियों को सुधारना है। गलतियों को अपने मिस्टेक नोटबुक में लिखो और सेम मिस्टेक दोबारा नहीं होना चाहिए, ये चीज का ध्यान में रखना है। अगर ऐसा नहीं करोगे कोई फायदा नहीं है, यहाँ पे तुमको टाइम वेस्ट किसी भी हाल में नहीं करना है। उसी के साथ संडे की बात करूँ तो संडे तुमको पूरा रिवीजन करना है, पूरे वीक में जो भी पढ़े टेस्ट तुमको अटेम्प्ट करना ही है, एनालिसिस करना है टेस्ट को, जो भी तुम टेस्ट में सॉल्व कर पाए नहीं कर पाए देखना है, कहाँ गलती की मिस्टेक को देखना है, मिस्टेक को लिखना है और जो भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाए उस क्वेश्चन से रिलेटेड टॉपिक को रिवाइज करना है, फिर उसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना है। उसी के साथ खुद को ट्रैक भी करना है वीकली बेसिस पे, बायो का टारगेट कंप्लीट कर पाए कि नहीं वो अपडेट करोगे, केमिस्ट्री का कर पाए कि नहीं, फिजिक्स का कर पाए कि नहीं, बायो का क्वेश्चन प्रैक्टिस पीवाई कुछ किए कि नहीं, केमिस्ट्री का फिजिक्स का किए कि नहीं। साथ ही साथ तुमने पूरे वीक में रिवीजन कितना किया, पूरे वीक में जो पढ़े थे उसमें कितना भूले नहीं भूले हो, याद है कि नहीं, वो सब कुछ तुमको अपना ट्रैक करते रहना है। अगर ऐसा करोगे तो तुम अपने आप को इंप्रूव भी कर पाओगे, खुद का रिकॉर्ड भी रख रहे हो और नीट क्रैक करना तुम्हारे लिए उतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा।
अब इसको तुम स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर सकते हो। तो बस मुझे आपको यही बतानी थी, नीट से रिलेटेड और वीडियोस मेरे चैनल पे मिल जाएगा। स्ट्रेटेजी वाला वीडियो यहाँ से जाके देख सकते हो और भी वीडियोस मेरे प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट कर सकते हो। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.